हेलो साथियों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। आप देख रहे हैं एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज, जिसमें आज का वीडियो है 76A। याद रखना ये 76 नहीं है ना तो 77 है, ये 76 का पार्ट 1 है, ठीक है। इसमें 76 में एक 76 है, एक 76A है, ठीक है। रेशनल नंबर यानी परिमेय संख्या, पिछली वीडियो में आपने देखा था सीधा सीधा संख्या है, जैसे 2 और 3 के बीच परिमेय संख्या, 7 और 8 के बीच 7 परिमेय संख्या, 8 परिमेय संख्या। आज वाला जो है वो फ्रैक्शन के फॉर्म में है, और फ्रैक्शन के फॉर्म में साथियों एक कंडीशन ये होती है कि जब दी गई भिन्नों के हर बराबर ना हो, और एक कंडीशन होती है जब हर बराबर हो। जब हर बराबर हो तो बिल्कुल वही तरीका अपनाते हैं जो तरीका इसमें था। जैसे मान लीजिए कि दो, मान लो कि 3 और 4 के बीच परिमेय संख्या निकालना है, तो इनके नीचे हमने क्या किया था पिछली वीडियो में, ऐसे 1 छिपा दिया था। अब जितनी परिमेय संख्या निकालना था उससे एक अधिक गिनती बढ़ा करके दोनों में ऊपर नीचे गुणा कर देते थे, यही तो किए थे ना। तो बिल्कुल यही तरीका हम अपनाएंगे जिसमें हर बराबर रहेगा। जैसे अगर इसमें 2/3 और ये मान लो कि 3/3 होता तो बिल्कुल सेम तरीका जो इसमें लगाते वही इसमें भी लगाते, ठीक है। तो मुझे लगता है कि इसको बताने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको दोनों तीन तीन दिख रहा होगा, हो सकता है आपको थोड़ा सा अलग लग रहा हो। भाई साहब इसको 7/3 कर लो, अब देखो थोड़ा अलग लग रहा है ना। तो जो तरीका इसमें लगाया था पिछली वीडियो में वही तरीका आप इसमें भी लगाओगे। इसमें भी हर बराबर था, इसमें भी हर बराबर है, लेकिन जिसमें हर बराबर नहीं होता उसमें क्या होता है वही मैं इस वीडियो में सिखाऊंगा। वीडियो को पूरा अंत तक अगले कम से कम 8 मिनट तक देखना है, अगर सीखना है तो बीच में छोड़ के नहीं जाना है। तो मेरे प्यारे साथियों आओ देखते हैं, शुरू करते हैं, कैसे होगा क्या होगा। देखो यहाँ पे समझो, 2/3 है और ये क्या है 3/4 है। तो सबसे पहले क्या करोगे बच्चों, सबसे पहले इनके हर बराबर करेंगे। क्या करेंगे, इनके हर बराबर करेंगे। हर और अंश आप जानते हो ना, डेनोमिनेटर इक्वल करेंगे। तो 2/3 है, इनका एक ये फ्रैक्शन है, एक ये है मेरे भाई 3/4 है। हर बराबर करना है, चाहे तो आप एलसीएम ले लो, भिन्नों का जोड़ना या घटाने में आपने हर बराबर किया था। अगर आपको हम 2/3 धन 3/4 जोड़ने को देते तो आप हर बराबर करते इसमें भी तो ना, क्या करते थे, इससे गुणा करते थे, इसमें दोनों में ऊपर नीचे कर देते ना, तिरछा गुणा 4 का गुणा इसमें कर दिया, 4 दूना 8, तीन त्रिका 9, फिर 4 तीन 12 या 3 चौक 12, बात वही होती ना। सेम वही चीज इसमें भी होता है। एक गिनती पकड़िए, इधर वाले में दोनों में गुणा कर दीजिए, एक गिनती इधर पकड़ के इनके दोनों में गुणा कर दीजिए। मतलब इसके हर से उसमें ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए और उसके हर से इसमें ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए, हर बराबर हो जाएगा। इसका हर 4 है तो हम क्या करेंगे, इस वाले में मेरे भाई 4 से ऊपर नीचे कर दो गुणा, तो क्या आएगा ये 8 और ये 12, ठीक है। ऐसे सेम प्रोसेस अगले वाले में भी करोगे और उसमें भी बिल्कुल वैसे ही करना है आपको। आओ दिखाता हूँ कैसे, जैसे इसमें हो गया वैसे इसमें भी होगा सेम तरीके से। आप इसमें 3 एंड 3 से कर दोगे।
अब इसके बाद में ये हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा ट्वेल्व। अब दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल हो गया। अब वही सेम प्रोसेस लगा लोगे जो पीछे वाले वीडियो में आपने लगाया था। क्या करोगे, जितना रेशनल नंबर आपको फाइंड करना है उससे एक अधिक करके मल्टीपल कर दोगे दोनों में, बस हो गया आंसर। देखिए इसको साइड में करके मैं करके आपको दिखा देता हूँ, और देखो कैसे ये हो गया। इसके बाद मेरे में नीचे जगह नहीं, इसलिए मैं साइड में लिख रहा हूँ, थोड़ा वहाँ कम जगह है, तो आप लोग इसको अगर जगह है तो नीचे ही लिखना अपने में, ठीक है। अब यहाँ पे लिखना, अतः आ, देखो इन्हीं से इनका जन्म हुआ है, दो बटा तीन और तीन बटा चार से ही ये जन्म है भाई साहब, आठ बटा बारह और नौ बटा बारह, है ना। आप क्या कह सकते हो, आप कह सकते हो जैसे कि दो बटा तीन व चार बटा पाँच के मध्य परिमेय संख्या, वैसे आप कह सकते हो कि आठ बटा बारह व नौ बटा बारह के मध्य परिमेय संख्या, क्योंकि वो उन्हीं से निकली हुई संख्या है, यानी उसी के बराबर है, ठीक है। इसको अभी हल कर दो तो फिर वही आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे लिख सकते हो आता आठ बटा बारह व नौ बटा बारह के मध्य के मध्य और पांच परिमेय संख्या, ठीक है, पांच परिमेय संख्या ऐसे लिख दोगे, ठीक है। तो मेरे साथी क्या करोगे अब, आ, देखो उन दोनों संख्याओं को पकड़ लो, आठ बटा बारह और ये क्या है नौ बटा बारह, ठीक है। पांच परिमेय संख्या निकालना है, आप यहाँ पर प्यार से लिख दो आराम आराम से, नौ बटा बारह, दस बटा बारह, ग्यारह बटा बारह, बारह बटा बारह, कहाँ जा रहा है ये सब यार, ये मैंने गुणा किससे किया था, हर तो बराबर हो गया ना, ठीक है ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी सॉरी, अभी एक स्टेप और बाकी था, ये चीज़ तो आप लिखोगे ही, बट अभी एक स्टेप और है, ये चीज़ एक स्टेप बाद है, ठीक है। अ, अभी ये थोड़ा जल्दबाजी हो गया, सॉरी रुको देखो बताता हूँ। ये ये चीज़ तो आपको करना ही करना है जो भी मैंने किया, लेकिन थोड़ा एक स्टेप अभी इसमें और बचा है, वो क्या है, अभी मैंने हर बराबर किया है। अब हर बराबर करके जितनी रेशनल नंबर हमें फाइंड करनी है, जितनी भी फाइंड करनी है, ठीक है, उससे एक अधिक करके ऊपर नीचे गुणा करेंगे। आठ हमें पांच रेशनल नंबर निकालना था तो हम छः से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो ये छः अठे अड़तालीस और ये बारह छंग बहत्तर आएगा। वही तरीका दूसरे वाले में भी अपनाओगे, ये छः से ऊपर नीचे गुणा करोगे तो नौ छंग बहत्तर और छः नवाई चौवन ऊपर होगा, नीचे बारह छंग बहत्तर, ठीक है। अब ये दोनों संख्याएं मुख्य आप लिखोगे, अड़तालीस बटा बहत्तर और चौवन बटा बहत्तर के मध्य पांच परिमेय संख्या, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा जल्दबाजी हो गई थी, बाकी वही चीजें करनी है, कुछ अलग और कुछ नया आपको नहीं करना है। यहाँ पर आप लिखिए, क्या लिखोगे, अड़तालीस बटा बहत्तर व चौवन बटा बहत्तर के मध्य पांच परिमेय संख्या। तो आप इनको ये forty eight upon seventy two and ये fifty four upon seventy two, इनको दोनों साइड में लिख दोगे। उसके बाद जितनी भी रेशनल नंबर आपको फाइंड करनी है, ये forty nine upon seventy two, fifty upon seventy two, ऐसे fifty one upon seventy two, fifty two, fifty three. ये देखो बीच में काली काली जो मैंने लिखा है क्या हो गई ये, ये आपकी पांच परिमेय संख्याएं हो गई, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। इसी तरीके से आप लगाओगे। अगर इसमें किसी को कोई डाउट हो रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो आप निसंकोच कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। एक और भी सवाल है, इसको भी ऐसे ही करेंगे। तो स्टेप आप देख लीजिए क्या है। स्टेप मैं आपको पहले इसमें आराम से लिख देता हूं, फिर मैं करूंगा बाद में, ठीक है। तो पहला स्टेप है हर बराबर करना, ठीक है। पहला स्टेप क्या है, हर बराबर करना। दूसरा स्टेप क्या है, पहला स्टेप में हर बराबर करेंगे। दूसरा स्टेप में जितनी रेशनल नंबर चाहिए, ठीक है, क्या होगा, जितनी रेशनल नंबर चाहिए उससे एक अधिक से गुणा करना, ठीक है। और गुणा कैसे करना है तो मैं दिखाया ही हूं। बस तीसरा स्टेप में उत्तर अब निकाल लोगे, है ना। बात समझ में आ रही ना? नहीं समझ में आया तो वीडियो को एक बार बैक करके फिर से इसको देख सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। वीडियो को एक बार थोड़ा सा बैक करिए, आप बैक करोगे तो पूरी कहानी फिर से आपको दिख जाएगी, जैसे जैसे मैं जो बताया हूँ पीछे आगे वीडियो करना जानते ही हो, है ना। तो सेम तरीका है, मैंने आपको बता दिया। पहले क्या किया भाई साहब, एक बार फिर से बता देता हूँ। पहले हमने क्या किया, इनके हर बराबर किया। उसके बाद जितनी परिमेय संख्या हमें फाइंड करनी है उससे एक अधिक करके ऊपर नीचे गुणा करेंगे, और ये दोनों भिन्नों में करेंगे, इसमें उसमें दोनों में। ये मैंने किया, एक नया ये भिन्न मिला, एक ये मिला, तो ये जो एक मिला है नया ये हो गया, एक ये हो गया। तो इन दोनों में ही हमें क्या करना है, रेशनल नंबर फाइंड करना है, ये मैंने कर लिया, हो गया आंसर। ऐसे आप ये वाला करेंगे होमवर्क और मुझे कमेंट करके बताएंगे। ऐसे छात्र जो पढ़ाई को लेकर सीरियस हैं, बिल्कुल सीरियस हैं, उनके लिए वन दिसंबर से PVR study ऐप के अंदर एनसीईआरटी 2024 बैच आ रहा है। आप इसे जरूर इनरोल करिए, एनरोल करिए, ज्वाइन करिए, जिससे आप सीख पाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेयर करिएगा, और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।